Hey guys, welcome to my cooking blog. देखिए, मैं आलू का चिप्स बनाई हूँ। कितने ज़्यादा कुरकुरे बने हैं, ना ही धूप में सुखाना है, तुरंत बनाइए और तुरंत खाइए। तो देखिए, मैंने तीन आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के। आप कोई भी आलू ले सकते हैं। इसको पहले मैं क्या करूँगी, इसको छिलके हटा लूँगी। गाइस, ये एक बार बनाइएगा ना तो बहुत मन करेगा कि पूरा मैं ही खा लूँ, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी थी। तो देखिए, मैंने आलू को छील लिया है। अब क्या करूँगी, आलू काटने वाले जो ये होते हैं ना फ्रेम, तो आप ना इसके जगह इससे भी पतला एक आता है, जिसे पतला पतला चिप्स काट काटा जाता है, तो आप वो भी ले सकते हैं, उससे और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो मेरे पास यही था तो मैं इसी से बनाई हूँ। ये भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो देखिए, कुरकुरे बना था। तो पतले पतले मैंने काट लिए हैं। पानी में ही डालते जाइए, काटते जाइए, नहीं तो ये काला पड़ सकता है। तो देखिए, मैंने सारे आलू कट कर लिए हैं। अब इसको ना एक से दो पानी इसको वॉश कर लीजिए। वॉश करके आप ना एक कॉटन कपड़ा लीजिए, कोई भी कॉटन कपड़ा ले सकते हैं, और उस पर ना आलू के चिप्स को फैला दीजिए एक एक करके। देखिए मैं कैसे फैलाई हूँ, इस तरीके से आप लोग भी फैला दीजिए। और फैलाकर ऊपर से एक और कॉटन का कपड़ा ले लीजिए और उससे ना हल्का हल्का जो भी पानी है उसको अच्छे से सोक कर लीजिए, मतलब कपड़े से साफ कर लीजिए पानी को। ऐसे बहुत इजीली हो जाता है। इधर मैं कढ़ाई में तेल गर्म कर रही हूँ। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। मैं यहाँ सरसों ऑयल ली हूँ, आप रिफाइन ऑयल भी ले सकते हैं। और देखिए ये तेल अच्छे से गर्म हो जाने दीजिए, फिर हम इसमें चिप्स डालेंगे। देखिए, ये सेमी ड्राई हो गया है चिप्स। अब हम क्या करेंगे, तेल अच्छे से गर्म हो गया है, धुआँ निकल रहा है। अब हम इसमें चिप्स डाल देंगे। इसको अच्छे से अलट पलट के चारों तरफ से पकाएंगे जब तक कि मतलब एक लगता है ना कि पक गया है। देखिए इस तरीके से आप लोग भी इस तरीके से फ्राई कर लीजिएगा इसको। इसको दो बार फ्राई करना है गाइस। पहले मैं फर्स्ट टाइम मतलब ये फ्राई कर रही हूँ, इस तरीके से हो जाए, हल्का सा मतलब कलर चेंज हो जाए आलू का, जैसे लगे कि आलू पक गया है, तो इसको अच्छे से निकाल लीजिए एक प्लेट में।
देखिए मैं सारे आलू को अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। अब मैं क्या करूँगी कि इन सारे आलू को थोड़ी देर ठंडा होने के लिए, मतलब दो मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए और इसको दोबारा से फ्राई करिए। इससे ना इतनी ज़्यादा क्रिस्पी बनती है ना कि पूछिए मत। देखिए मैं दोबारा इसको फ्राई कर रही हूँ और ये इतने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं गाइस। किसी भी आलू का बना सकते हैं आप, घर पे जो आलू होते हैं वो या फिर मार्केट वाले, कोई भी आलू का बन जाएगा। जो मैं बता रही हूँ ना कि पतले वाले जो चिप्स का, चिप्स काटा जाता है ना, उससे एक ही बार में हो जाता है, लेकिन ये थोड़ा थोड़ा मोटा कटा है तो इसको दो बार फ्राई करने में एकदम परफेक्ट बना है। तो देखिए मैंने दो बार में इसको दोबारा अच्छे से फ्राई कर ली हूँ, एकदम कुरकुरे बने हैं ये। तो देखिए कितने अच्छे से कुरकुरे बने हैं। इस तरीके से आप लोग भी बनाइए। ऊपर से ना आमचूर पाउडर, अगर आमचूर पाउडर नहीं है तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। उसके बाद से लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। तो मैं लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ। उसके बाद से काला नमक और सादा नमक भी डाल सकते हैं आप। मैं, मेरे पास सादा नमक था तो मैं वही डाली हूँ। देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है।